Welcome to ARJ Classes, where education gives you employment. ARJ Classes, your inner voice heard.
तो आज हम Trigonometric Ratios देखने वाले हैं। ठीक है, साइन थीटा यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, ओ अपॉन एच। काय लिहिलंय मी? ओ अपॉन एच। याच्यामध्ये ओ म्हणजे ऑपोजिट, एच म्हणजे हायपोटेन्यूज। ठीक है, जसं लिहिले तसंच तुमच्या नोटबुकमध्ये पाहिजे। जैसे मैंने लिखा है वैसे ही आपके नोटबुक में आना चाहिए, बिकॉज उसका क्या रीजन है मैं बताने वाला हूँ अभी थोड़ी देर में। Sine theta equals to O upon H, O मतलब अपोजिट, एच मतलब हाइपोटेन्यूज, उसका शॉर्ट मैंने लिखा हुआ है एच, ताकि आपको इजीली समझ में आए। ए यानी एडजेसेंट, अपोजिट, हाइपोटेन्यूज, एडजेसेंट। तो ये तीन चीजें आपको याद रखनी है, क्योंकि ये सारे रेशियोज में आप देख सकते हो ये तीन लेटर्स ही आपको दिखाई दे रहे हैं आगे के रेशियोज में। थीटा ये एंगल है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर ये कोई राइट एंगल ट्रायंगल है तो ये आपका हो गया हाइपोटेन्यूज, और जैसे मैंने अगर इसको थीटा कंसीडर कर लिया तो इसका अपोजिट यहाँ पर आ गया और इसका एडजेसेंट यहाँ पर आ गया, and this is a 90 degree angle, right?
Yes.
90 degree angle यहाँ पर हो रहा है, इसलिए ये हाइपोटेन्यूज हो गया। और यहाँ पर एक एंगल थीटा कंसीडर कर लिया तो ये दूसरा एंगल क्या है, तो दूसरा एंगल तो हमें उसके बारे में अभी नहीं सोचना है। और अगर दूसरा एंगल के बारे में सोचना है तो उसका जो भी आप सिंबल, सिंबॉलिक रिप्रेजेंट करोगे उसको, फॉर एग्जांपल यहाँ पर थीटा लिया है तो अगर आपने यहाँ पर कोई ग्रीक लेटर अल्फा ले लिया तो इसकी वैल्यू अलग होगी, क्योंकि आप इसको क्या बोलोगे फिर साइन थीटा की जगह पर फिर साइन अल्फा आएगा। लेकिन इसका अगर कंसीडर कर रहे हो तो इसका अपोजिट ये वाला साइड है और इसकी एडजेसेंट साइड ये वाली बन जाएगी फिर अल्फा की, right? But we are now focused only on theta, तो बस थीटा वाला एक्यूट एंगल जो है उसके बारे में हम सोचेंगे। So sine theta equals to opposite upon hypotenuse, cos theta equals to adjacent upon hypotenuse, tan theta equals to opposite upon adjacent. ये कैसे आया थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल में मैं बताने वाला नहीं हूँ क्योंकि आपको ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। I don't want my students to get confuse, तो इसलिए मैं इजी वे में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर अपोजिट है, हाइपोटेन्यूज है, इसे कहते हैं साइन, क्योंकि ये शॉर्ट में लिखा हुआ है। ये सारे जो नाम मैंने लिखे हुए हैं ये शॉर्ट में लिखे हुए हैं, तीनच लेटरची नावं दिसत आहेत ना, 1 2 3 1 2 3, कारण ते शॉर्ट आहेत। याचं फुल फॉर्म आहे sine, S I N E, sine. Sine का यहाँ पे सिन कर दिया है मैंने।
राइट, क्योंकि ऐसे ही लिखा जाता है तो साइन होता है वो। और ये हो गया कोसाइन। कोसाइन में से भी तीन जो फर्स्ट लेटर्स है वही लिखे मैंने, C O S, right. So sine, sine से एस आई एन लिखा है, कोसाइन, और ये हो गया टेंजेंट, इसका फुल फॉर्म होता है टेंजेंट, तो उसमें से तीन लेटर्स टी ए एन ले लिए मैंने। इसके बाद में यहां पर आते हैं तो कोटेंजेंट, जो कॉट दिखाई दे रहा है ये होता है कोटेंजेंट, जैसे साइन का कोसाइन वैसे टेंजेंट का कोटेंजेंट। सीकेंट यानी S E C A N T, secant, उसका फिर कोसीकेंट, राइट। तो बस उसका जो शॉर्ट नेम है वो ही यहां पर कंसीडर किया है। एंड वन मोर थिंग, अगर इसका ही तीन लेटर फर्स्ट लेते तो वो भी सी ओ, अ, एस हो जाता, इसलिए कंफ्यूजन हो जाता, इसलिए ई सी एक्स्ट्रा ले ली, ले लिया है यहाँ पर। ओके, गॉट इट। नेक्स्ट, अब इतना तो समझ आया नाम के बारे में, ओ एच ए वो तो मैंने पहले ही समझाया दिया है। अब आगे, आ, sine theta equals to opposite upon hypotenuse, cos theta equals to adjacent upon hypotenuse, ये बेसिक इनको याद रखना है आपको, साइन और कोसाइन को। टैन कैसे आ गया? तो टैन इसलिए आ गया बिकॉज टैन थीटा या फिर टेंजेंट जो है टैन थीटा, इसका फॉर्मूला होता है sine theta upon cos theta. Sine theta upon cos theta और sine theta upon cos theta, इसका मतलब ये हुआ ना कि sine theta into one upon cos theta और इक्वल्स टू साइन थीटा, मतलब साइन थीटा की वैल्यू क्या है, O upon H, O upon H है, और into one upon cos theta मतलब मुझे रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा कॉस थीटा का, यानी ए अपॉन एच नहीं आएगा, एच अपॉन ए आएगा, एच अपॉन ए, और एच एच कैंसिल हो, हो रहा है यहाँ पे, एच की वैल्यू हाइपोटेन्यूज की वैल्यू कट हो रही है, and then you get O upon A, इसलिए टैन थीटा की वैल्यू आ गई ओ अपॉन ए, क्योंकि साइन अपॉन कॉस ये टैन थीटा की वैल्यू होती है बेसिकली, ठीक है, गॉट इट। इसलिए मैंने यहां पर ओ अपॉन ए लिया। तो अगर आपको याद नहीं रहता है कि टैन थीटा क्या है तो इतना याद रख सकते हो, tan theta is equal to sine upon cos. और फिर उसके आगे कॉट थीटा है। कॉट थीटा में क्या आपको नजर आता है कि tan theta की वैल्यू ओ अपॉन ए है, यानी अपोजिट अपॉन एडजेसेंट है, और कॉट थीटा की वैल्यू क्या है, एडजेसेंट अपॉन अपोजिट, यानी adjacent side upon opposite side. किस चीज का, थीटा, थीटा को सामने रख के, मतलब थीटा का अपोजिट और थीटा का ही एडजेसेंट यहां पर लिया है, राइट। लेकिन एडजेसेंट ऊपर आया, अपोजिट नीचे आया, यहां पर अपोजिट ऊपर था और एडजेसेंट नीचे था। या इसका मतलब क्या है, इनका क्या रिलेशन है, tan theta is the inverse और रेसिप्रोकल, मतलब cot theta is the reciprocal of tan theta, मतलब cot theta is equal to 1 upon tan theta, can I say like that? तो इसका इनवर्स हो गया, मतलब 1 अपॉन ओ अपॉन ए है, तो यही हम ए अपॉन ओ ऐसे लिखते हैं। कॉट थीटा is inverse और रेसिप्रोकल ऑफ tan theta. ये समझ में आ गया इनका रिलेशन। अब ये रिलेशन समझते हैं, O अपॉन एच था, H अपॉन O आ गया, A अपॉन एच था, यहां पर H अपॉन A आ गया, यानी जैसे ये इस, ये इसका इनवर्स है, वैसे ही sec theta is inverse of और reciprocal of cos, cos theta, और कोसेक थीटा जो है वो साइन थीटा का उल्टा है, है ना। जो न्यूमरेटर में जो भी वैल्यू है और डिनोमिनेटर में जो वैल्यू है वो उल्टी हो जाती है, यानी न्यूमरेटर की वैल्यू डिनोमिनेटर में जा रही है, डिनोमिनेटर की वैल्यू यहाँ पर जो थी वो न्यूमरेटर में जा रही है। Got it? So you can see the difference, that's why I have arrange them in this manner. ठीक है, तो याद रखते वक्त कैसे याद रखना है, sine, cos, tan, cot, sec, cosec, serially ही हमें याद रखना है। तो मेरे पीछे बोलेंगे तो भी चलेगा आपको, क्योंकि ये आपकी पढ़ाई हो रही है। Sine, cos, tan, cot, sec, cosec,
Sine, cos, tan, cot, sec, cosec.
Sine, cos, tan, cot, sec, cosec.
समझा? Sine, cos, tan, cot, sec, cosec, तो मतलब ये सारे रेशियोज आपके याद हो जाएंगे। Sine, cos, tan, cot, sec, cosec, छह रेशियोज है, ये छह नाम आपने याद कर लिए सीक्वेंस में, तो आपको समझ में आ जाएगा कि साइन और कॉस, और जैसे मैंने tan theta के लिए बोला था साइन अपॉन कॉस, वैसे ही कॉट थीटा के लिए मतलब मैं डायरेक्टली फॉर्मूला भी बना सकता हूं cos theta upon sine theta.
Cos theta upon
ये सॉल्व करते वक्त आपको ऐसे रेशियोज के रिलेशंस का यूज करना है। अभी फिलहाल आपका इंट्रोडक्शन हो रहा है ट्रिग्नोमेट्री के लिए, इसलिए ओके। सो उसके बाद में कोसेक थीटा और सेक थीटा इसका क्या है, इसी का वन अपॉन साइन थीटा, मतलब cosec theta is equal to one upon sine theta, sec theta is equal to one upon cos theta, तभी तो उल्टा कर पा रहे हैं हम। गॉट इट? तो ये सारे Trigonometric Ratios होते हैं, sine, cos, tan, cot, sec, cosec, इसे याद रखना है। ये फॉर्मूले इजी है, या फिर रेशियोज, रेशियोज जो है याद रखने के लिए काफी इजी है, बिकॉज आपको बस ये दो ज्यादातर याद रखने हैं, या फिर ये भी याद रख लो, ये भी कुछ मुश्किल नहीं है, ओ अपॉन ए है बस। ये तीन आपने याद रख लिए तो ये ऑटोमेटिकली याद आ जाते हैं। तो ये ऐसे क्यों याद रखना है sine, cos, tan, cot, sec, cosec? क्योंकि यहां पर कंफ्यूजन हो सकता है। आप कॉस थीटा और कोसेक थीटा, आप ऐसे भी कभी-कभी आप कंफ्यूज हो जाते हो स्टूडेंट्स। क्या करते हैं, कोसेक थीटा को वन अपॉन कॉस थीटा समझते हैं, बट ऐसा नहीं है। Sec theta is equal to one upon cos theta है और cosec theta is equal to one upon sine theta होता है। तो इसलिए वो अच्छे से याद रखोगे तो आपका जो आपके लेवल पर ट्रिग्नोमेट्री है वो आपको अच्छे से आ जाएगी। ठीक है, सो Trigonometric Ratios ये होते हैं। आई होप समझ में आ गया होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक करो, अगर, अ, समझ में आया होगा तो भी बताओ, नहीं समझ में आ गया होगा तो भी बताओ, मैं उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट्स करके और भी वीडियोस लाऊंगा या फिर और भी उस टॉपिक के ऊपर आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन ज़रूर बताऊंगा। ठीक है, और, अ, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करिए, और अगर आपने लाइक भी कर दिया होगा तो आप सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब इसलिए करना है ताकि आपको नए-नए वीडियोस के बारे में पता चले। और अगर आपको इंटरेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज लेने के लिए और हर रोज़ जो भी वीडियोस आएंगे हर एक वीडियो आप मिस नहीं करना चाहते हो तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। और अगर आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहे हैं सारे वीडियोस तो आप कमेंट में भी बताइए, उसी के साथ-साथ शेयर भी करिए। धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।